ashwagandha तीन हज़ार सालों पुरानी हमारे पास एक ये दवा है, औषधि है, एक मेडिसिन है, जिस जो भी आप इसको नाम दे सकते हो, और इसके गुण इतने ज़्यादा हैं, ये इतना पावरफुल है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। तो आज मैं पहले आपको कुछ इसके बेनिफिट बताऊंगा कि आपको इसको लेने के क्या फ़ायदे हैं, कुछ इसके दिक्कतें भी हैं, इसको जब आप लेते हो कुछ आपके शरीर में प्रॉब्लम भी हो सकती है, वो भी आपको बताएंगे, और आप लोगों के जो डाउट्स थे वो भी क्लियर करेंगे कि इसको लेना कब है, सुबह या शाम, दूध के साथ या पानी के साथ लड़कियां इसको ले सकती हैं या नहीं, सारी चीज़ें हम डाउट्स क्लियर करेंगे। तो आपको मैं पहले ही बता दूं, आपको अब अगला वीडियो जिस भी टॉपिक पे चाहिए आप कमेंट करके हमें ज़रूर बता दो, उस टॉपिक पे हम वीडियो लाएंगे, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। पहले बात करते हैं यार इसके बेनिफिट्स क्या क्या है। देखो, सबसे बड़ा इसका जो बेनिफिट है, ये हमारे अंदर से इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने का मतलब ये है कि हमारी बीमारियों से लड़ने की क्षमता ये बढ़ाता है, ठीक है। दूसरी चीज़, ये हमारे टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाता है, जो कि मेंस हार्मोन है मेंस ग्रोथ के लिए, चाहे आपकी मसल ग्रोथ हो चाहे आपका ओवरऑल बॉडी ग्रोथ हो, इसलिए ashwagandha टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ाने में बहुत मदद करता है, ठीक है। तीसरी चीज़, ये आपके जितना भी स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये सब चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें आपकी ख़त्म कर देता है और मतलब आपको एनर्जेटिक फील कराएगा दिन भर आप जब भी इसको लेते हो। चौथी चीज़ की अगर बात करें कि आप बहुत दिन से मास्टरबेट करते रहे हो, आपके शरीर के अंदर कमजोरी आ चुकी है, ठीक है, तो ashwagandha आप डेली कंज्यूम करना अगर चालू करते हो तो ये आपके स्पर्म काउंट को बढ़ा देता है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है इसका कि ये आपके स्पर्म काउंट को बढ़ा देता है जो आप मास्टरबेट करके ख़त्म कर चुके हो धीरे धीरे। अब अगला पॉइंट अगर बात करें तो अगला पॉइंट ये है कि ये हमारी बॉडी को अंदर बाहर सब तरीके से मजबूत करता है। मतलब कैसे समझना मेरी बात, ये आपको अंदर से स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी, जो भी आजकल दिक्कतें चल रही इन सबसे तो बचाएगा ही, साथ ही साथ अगर आप जिम करते हो, नहीं जिम करते हो, घर पे भी थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करते हो, तो आपकी ये बॉडी में ग्रोथ लाएगा, मतलब आपकी मसल बढ़ेंगी। अगर आप डेली इस्तेमाल करते हो तो आप स्ट्रांग होते चले जाओगे। तो ये थे कुछ बेनिफिट्स, तो इसके बहुत हैं, लेकिन इसके जो आपके लिए समझने के लिए हैं वो मैंने सिर्फ आपको बताए हैं, ठीक है। तो रनिंग के लिए तो सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि आपको स्टेमिना बढ़ाएगा आपका, डेली अगर आप ले रहे हो तो आपका स्टेमिना ही बढ़ा देगा। तो ये छह बेनिफिट्स थे रनर के लिए, बाकी तो इसकी बहुत डिटेल में बहुत सारी चीज़ें हैं, वो हम मेन चैनल पे बताएंगे। तो ये थे इसके बेनिफिट्स। अब बात करते हैं कि क्या इसके कुछ side effects भी हैं इसको लेने के। जी हाँ, कुछ side effects हैं। कुछ लोगों में ये देखा गया है कि जब वो ashwagandha लेते हैं तो वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, उनका पेट भरा भरा होता है तो वो लोग इसको अवॉइड करें। उनको मतलब लगता है कि बहुत भर गया पेट, ब्लोटेड फील होता है, तो वो लोग अवॉइड करें। किसी को होता है कि ashwagandha पीने से वॉमिटिंग आने लगती है, तो वो लोग के लिए एक सोल्यूशन है कि आप जब भी ashwagandha पियो तो उसके साथ शहद मिला लो। लास्ट में मैं तो बताऊंगा वीडियो में कैसे पीना है, लेकिन अभी के लिए बता रहा हूँ आप शहद मिला के पियो, ठीक है। तो ये दो तीन side effects से ज़्यादा कुछ इसके साइड इफेक्ट नहीं देखे गए।
अब बात करते हैं आपके सवालों की। पहला सवाल, इसको लेना कैसे है वो मैं आपको आज बता देता हूं और आप अच्छी तरीके से इसको समझ लो, ऐसे ही लेना है। इसको अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो इसको सिर्फ आप आधा चम्मच लोगे दूध के साथ, गर्म दूध के साथ। और कैसे, आधा चम्मच ashwagandha आप दूध में डाल दो, उसको दो मिनट के लिए रखा रहने दो, दूध सोख कर लेने दो, उसको फूल जाने दो पूरा ashwagandha, क्योंकि ये जड़ का पाउडर है, मतलब पौधे का एक पाउडर है, तो उसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब होने में टाइम लगेगा, वरना आपके गले में चिपकेगा या फिर पेट में दिक्कत दे सकता है। तो आप क्या करो, इसको छोड़ दो ऐसे ही और दो चार मिनट रुक जाओ, उसके बाद इसको आप पी सकते हो। अब अगर आपका इसका टेस्ट आपको इसको अच्छा नहीं लगता है तो आप इसमें आधा चम्मच शहद भी मिला सकते हो। दूसरी चीज़, आप इसको सुबह लें या शाम को। देखो, इसको लेने का सबसे बढ़िया जो टाइम है वो है रात में, जब सोने जा रहे हो, ठीक है, सोने जा रहे हो उसके पंद्रह मिनट पहले अगर आप आधा चम्मच ashwagandha दूध के साथ और उसमें शहद मिला के या गुड़ के साथ पीते हो तो वो आपकी बॉडी में बहुत सारे चेंजेस लाता है, क्योंकि रात में हमारी बॉडी ग्रोइंग पीरियड पे होती है। आपको लंबाई बढ़ानी है तो आपको पता होगा रात में ही लंबाई बढ़ती है, तो जो ओवरऑल ग्रोथ का पीरियड होता है वो तो रात में होता है, तो इन सब चीज़ों में वो क्या है, मदद करती है आपकी। तो सबसे बढ़िया टाइम है कि आप इसको रात में लो और आधा चम्मच से स्टार्ट करो, बाद में आप एक चम्मच ले सकते हो। अब बात करते हैं कि इसकी टैबलेट सही रहेंगी या इसका पाउडर सही रहेगा। तो सबसे बेस्ट जो इसका सोर्स है वो है पाउडर। इसको आप पाउडर के रूप में यूज़ करो, टैबलेट्स मत यूज़ करो। पाउडर क्या होता है, सीधे डायरेक्ट उसको पीस के बना दिया जाता है, तो वो पाउडर सबसे हेल्दी होता है, सबसे सेफ होता है, ठीक है। तो इसको पाउडर के तौर पे इस्तेमाल करो आप तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए। अब बात करते हैं लंबाई के लिए कैसे ज़रूरी है। लंबाई के लिए ऐसे ज़रूरी है, जब इसको आप रात में लेते हो, मैंने जैसे पहले बताया कि बॉडी ग्रोइंग पीरियड पे होती है, आपकी बॉडी रात में ग्रोथ करती है, तो जब आप ashwagandha पी के सोते हो तो जो बॉडी को रात में चाहिए होता है, क्योंकि आप सो रहे होते हैं आपकी बॉडी तो अंदर काम कर ही रही होती है, ठीक है, दिल धड़कना नहीं बंद कर देता जब आप सोते हो, तो बॉडी अंदर काम कर ही रही होती है। तो जब आप ashwagandha लेते हो तो धीरे धीरे आपकी बॉडी में वो एब्जॉर्ब होना चालू हो जाता है और अंदर से बॉडी को ग्रोथ मिलनी चालू हो जाती है, ठीक है। अब सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर कर दिए हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इससे टेंशन फ्री रहो। अब सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि लड़कियों के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि भैया हम ले सकते हैं क्या नहीं रनिंग के लिए। जी बिल्कुल सेफ है, आप बिल्कुल ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कभी भी किसी चीज़ की एक्सेस मतलब बहुत ज़्यादा आप अगर डोजेज लेने लगोगे तो वो नुकसान करेगा। ये भी एक सप्लीमेंट ही है, तो आप इसको इस्तेमाल ऐसे करना है, सिर्फ आपको आधा चम्मच लेना है दूध के साथ, पानी के साथ कभी नहीं लेना है, दूध के साथ इसको लेना है। दूध में आधा चम्मच ashwagandha डाल के रख दो दो चार मिनट के लिए, उसके बाद आप पी सकते हो। तो मेरा जवाब है हाँ, लड़कियां भी इसको बेफिक्र होकर इस्तेमाल कर सकती हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अब आते हैं आखिरी क्वेश्चन की तरफ कि क्या गर्मियों में ले सकते हैं। जी बिल्कुल आप गर्मियों में ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बात का बहुत ध्यान रखना कि गर्मियों में ले रहे हो तो इसका मतलब है कि आपकी बॉडी को पानी की डिमांड ज़्यादा होगी, क्योंकि जितनी भी ताकत की चीज़ें होती हैं ये बहुत गर्म होती हैं, ये पावरफुल जितनी भी चीज़ें होती हैं सब गर्म होती हैं। तो आप इसको क्या करो, जब भी आप इसको लोगे तो आपको पानी की कमी अपने शरीर में नहीं रखनी है। और और आधे चम्मच से ज़्यादा मात्रा का इस्तेमाल नहीं करना है और वर्कआउट डेली करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं ashwagandha के। आपको हमने सारे जो भी बेनिफिट्स थे, साइड इफ़ेक्ट्स थे, सारे आपको हमने बता दिए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट करके मुझे बता देना, उस पर वीडियो आ जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।